श्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं नीरु धामा स्वागत करती हूं आपका धामा कैडमी योट्यूब चैनल पर जहां आज हम लोग अपसला मॉडल के बारे में पढ़ेंगे उसकी लिमिटेशन के बारे में उसके क्या कंपेरिजन हम किसी से कर सकते हैं या फिर वो किसी ने जी दोस्तों देखिए यहां हम अपसला मॉडल पर आ चुके हैं तो इस मॉडल को सबसे पहले समझने के लिए हम सेकेंड लाइन पर आते हैं जहां लिखा है दा थियोरी वस फॉस्ट डेवलप्ट बाए वंगेर 2009 क्या कहा कि जो हमारे वंगेर थी वंगेर बोली यह आप इ वाइल ही वस वाचिंग दी स्वेडिश फिल्म यू के नॉट बलीव के एक स्वेडिश फिल्म देखते देखते उन्होंने एक ठीरी का डिवलप कर दिया तो ऐसे थे हमारे वंगर जी और इनकी कुछ विशेस्ता हैं मैं आपको बताना चाहती हूं कि इन्होंने इस मॉडल को बनाया ताकि हम जब international होती हैं компании, जब वो internationalization के लिए जाती हैं बहार तो उनहें किस-किस सरह के हाम करने चाहिए वो किस सरह से आगे बढ़ सकती हैं और क्या-क्या तरीके हैं उन सब के बारे में इस apsalah model ने बात करी है तो यơदी मैं शुरूआत करूँ तो जैसा कि मैं आपको बताया 2009 में ये model शुरू हुआ था और basically इस model का जो purpose है वो है step by step process का कि ये model जो है step by step process बताता है कि यदि आप internationalization की तरफ जाते हैं तो आपको किन steps का follow करके आप वहाँ पे अच्छी तरह से जा सकते हैं और अपना अच्छा earning कर सकते हैं यहाँ पे इन्होंने बोला है एक और line में the theory polish let the concentrated focus on into four main aspects that a firm should follow क्या कहा गया है कि देखे बोला है इन्होंने it focus into four main aspects that a firm should follow while going international मतलब कि जब आप international जाते हैं तो आपको कोई चार main aspects का ध्यान रखना होता है इन्होंने knowledge की बात करी knowledge को इन्होंने कितने भागों में डिवाइड क तरा है the knowledge of the market commitment second paragraph में हम है the knowledge of the market commitment from this theory help the management of the emerging firm to succeed in the business enterprise and to become internationalized दो तरह की इन्होंने knowledge बताई है जो कि हमने अगले model पढ़ते हैं कि according to this model there are two type of knowledge पहली knowledge का नाम दिया है इन्होंने objective knowledge पहली knowledge का नाम क्या है objective knowledge और दूसरी knowledge का नाम है इनका दूसरी knowledge का नाम है experimental knowledge अच्छा तो आप इसको पढ़ सकते हैं मैं आपको इस simplest का बता दे रही हूं क्रक्स कि जो आपका पहली हमारी objective knowledge है उसमें उन्होंने बात की है कि कैसे we are transfer our company from one market to the another market and in the process of international business की objective knowledge आपको क्या बताती है कि किस तरह से हम एक market से दूसरी market में transfer करते हैं अपने assets को अपनी company को और experimental knowledge बताती है कि जैसे जैसे हम अपनी company को बढ़ाते जाते हैं internationalize करते हैं वैसे वैसे हमें experience gain होता है और उससे हमारी एक experimental knowledge निकल कर आती है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं the theory conclude that the organization knowledge and commitment to a particular market affect by their decision to commitment and the way the firm has taken decision का कह गया है कि अंत में कहते हैं कि आपकी जो organization की knowledge है जो कि इनोंने दो तरह के बताई थी वो अंत में किस पर निर्भर करते हैं कि आप किस तरह के decision making लेते हैं आप किस तरह के निर्णाय लेते हैं अपनी firm के लिए अपनी enterprise के लिए अपनी organization के लिए तो चलिए आगे बढ़ते हैं आप इनोंने आगे बात की है network theory का आती है network theory का मतलब है यहां इससे comparison करी जा रही है मतलब कि जब अपसला model है उसको उन्होंने बना तो दिया लेकिन बहुत सारी criticize होना पड़ा उन्हें उस model के अगर हम internationalization में जा भी रहे हैं तो हम किसी step को follow नहीं करते हैं तो इनोंने देखी यहां पर क्या बोला है the theory of apsala model और you model was challenged by another model called the network theory अब उन्होंने क्या बोला कि they emerging economies do not follow the step by step process for the internationalization कि कोई भी हमारी जो emerging economies हैं वो step by step process नहीं apply करती हैं जब वो internationalization की तरफ जाती हैं अच्छा according to some researchers most of emerging nations firms that are internationalized are supposed to be surrounded by one or more network via linkage with their suppliers contractors and customers क्या कहा गया अच्छा विन सबने अपने अपने बहुत सारी indexer है आपका मासूम है तो इन सबने अपने अपनी राय दी कि देखी किस तरह से गलत है आप ऐसे क कोई भी step नहीं follow करता वही किसी को कैसे जाना होता है किसी को हर चीज लेनी होती है या फिर अभी हम इसके steps के बारे में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आपको कैसे यह चीज गलत है तो यह इन सब के बारे में कुछ ना कुछ इन लोगों ने बाते कहीं लेकिन इसमें जो main the firms in the network where price is considered as one of the major factor क्या कहा गया कि असल में जो success होती है किसी भी internationalization की वो depend करती है उसकी market कि आपकी आने वाली market जिस country में हम जा रहे हैं उसकी market कैसी है which can be possible through the successful amount और कैसे निरभर होती हो कि हमारे firms के network के कितने अच्छे हैं दूसरी market में जितने अच्छे network होंगे जितने अच अच्छा अब उसके internationalized model क्या है और उसके कुछ हम वो पढ़ेंगे limitations लेकिन उससे पहले देखें यह है इनके step जो की बहुत important step number one कहता है no regular export activities का कहता है sporadic export कहा गया है इनोंने कि हमें सबसे पहले कोई export activity नहीं करनी है उसके बाद export किसे करना है independent representative से करना है step 3 बताता है फिर हमें वहाँ पर जाके foreign sales subsidiary खोलनी है और उसके बाद हमें वहाँ manufacturing शुरू करनी है तो अब इसमें questions किस तरह से आए कि इनोंने four steps बता दी है कि आपको ऐसे से जाना है यहीं है four steps आते हैं question तो आप इनको कर सकते हैं मैं आपको इसका अच्छा सा photo भी दूंगी ताकि आप इसको screenshot ले सकें देखिए यह जो इनोंने अपने चार model steps बताए उससे क्या फायदा हुआ और उससे case तरह से internationalization possible हो तो देखिए इनोंने कहा है यह आपकी market A से लेके market N तक है और यहां हमारे वो चार step है जो कि इनोंने follow करने के लिए कहा था पहला कहता है कि no regular export जब ऐसा होगा यहां से हम शुरू कर रहे हैं हमारा कोई export नहीं है देख रहे हैं आप पॉइंट से उसके बाद इनोंने यह market A मार्केट से किस तरह से internationalize हो रहे हैं मार्केट A से लेके market B, market C, market D में जा रहे हैं अपना geographical diversification यह लोग जो है बढ़ा रहे हैं उसके बाद हम जब बात करते हैं market commitment की इस तरफ किया रोकी तो कैसे कैसे करने हैं पहले तो इनोंने no regular export करा उसके बाद independent representatives बनाएं उसके बाद इ diversification को बढ़ाया और जब यह दोनों चीज़े मिलती हैं जब आपकी geographic diversification और market commitment मिलती है तब जाके आपका increase होता है internationalization अर्थाथ आप अपनी market को आप दूसरे देश में आप अपना पचम लहराते हैं तो यह है उसके बाद आप यहाँ पर एक चीज आती है यह कहते हैं कि जित अपका commitment अच्छा हो जाएगा ठीक उसी तरह से अगर आपकी market commitment अच्छी है तो फिर आपका current activities पे अच्छा प्रभाव पढ़ेगा आशा करती हूँ आपको इस चीज़े समझ में आ रही है यही इस model के बारे में है अब इसके कुछ limitations जैसे कि हम पढ़ते ही आ रहे हैं तो हम समझ में आ रहे हैं क्या limitations है और एक और बात ही जो foreign subsidiary की बात कर रहे हैं इसी को हम FDI का नाम देते हैं जब हम आ जाकर manufacturing करते हैं किसी दूसरे देश में तो वो भी हमारा FDI का ही part होता है तो यह हमारा apsala model है इसके बारे में हमने सब कुछ पढ़ लिया है यह हमारी कुछ theories ब अपनी तरीके से बताना चाहती हूं जिसमें इसने बोला है कि अपसला model कहता है कि step by step follow करो कोई नहीं वानता भाई वो कहता है कि हम step by step क्यों follow करें हमारा मन कर रहे हैं पहले सबसे डरी खोल ले अगर हमारा मन करेगा no export वाली जो आपकी step उसको सबसे last में ले आए यह हमारा गया उपर है कि अगर हम कहीं बाहर जा थे तो हम उसे किस तरस लेते हैं और एक और इसका ड्रॉबक क्या है कि management incentive की बात नहीं करता है यह model management incentive की बात नहीं करता है जो कि बहुद खराब बात है और हमारे एक जब हम बाहर जाते हैं तो हमारे ठीसिजन मेगई कितनी important है और उ entries अच्छा इन्होंने क्या किया सिर्फ 5DI का नाम ले लिया अरे भाई फ्रेंचाइजिंग भी तो कोई चीज होती है licensing जैसी भी तो चीज़े हैं वो इन्होंने कोई discuss नहीं करा कि हम royalty लेकर या फिर हम licensing लेकर भी जाकर internationalization कर सकते हैं तो ये इनका एक और second drawback है क्या बताया मैंने पहला अपका step by step follow हम नहीं करते भाई हमारी मर्जी second क्या बताया इन्होंने management incentive को नहीं ध्यान में रखा third चीज से हमने क्या बताई कि और जो market के और भी मतलब other forms of globalization है उनको इन्होंने ignore किया जैसे कि franchising और licensing last but not the least वही चीज़े आ रही है कि हम क्यों follow करे company के steps को why should we follow these steps why export could not be on the last ये सब हमारी बाते हैं जो कि अपसला model में कही गई है आशा करते हूं आपको इस model समझ में आया होगा और मिलते हैं अपने अगले model के साथ तो कोई अगर doubt है कि आप मुझसे पूछ सकते हैं और जी हां मैं आपको इसका आप दे दे रही हूं आप इसका एक screenshot बेशक ले सकते हैं so three two one let me be let's make it a little bit like this three two one I hope you have taken that three two one I hope you have taken this and three two one three two one three two one you can pause the video as well three two one and the last one three two one hope you have taken the screenshot of it it will going to help you a lot so मिलते हैं अपने अगली वीडियो में तब तक के लिए आप इसे शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ like कीजिए comment कीजिए and of course Dhama Academy चैनल को सब्सक्राइब कीजिए bye bye